भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में हवा दिख रही है।
यूँ ही नहीं मैं मैं बन जाता हूँ। कुदरत के कोने कोने से खूबियाँ खोज लाता हूँ। गुणवत्ता की गहराइयों का गोताखोर हूँ मैं। यूँ ही नहीं मैं रजनीगंधा बन जाता हूँ।
चुनाव के नतीजे आने से पहले ही हार स्वीकार कर ली है और उनको ये दिख गया है कि उनके हाथ से बाजी निकल चुकी है। वैसे तो कभी थी ही नहीं बाजी, लेकिन वो वो उन्होंने अपने हार को स्वीकार कर लिया है। और इतने दिन तक वो चुनाव में झूठ को प्रचारित करते रहे, झूठ के के सहारे चले रहे।
बातचीत करने के लिए हैं भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं जेपी नड्डा जी और सात चरणों का मतदान लगातार हो रहा है। कुछ देर के बाद में मतदान समाप्त भी हो जाएगा 2024 लोकसभा चुनाव का। सबसे पहले क्या कहना चाहेंगे इन सातों चरणों के मतदान को लेकर, किस तरीके का उत्साह लोगों में देखने को मिला?
देखिए, बहुत उत्साह दिख रहा है और मैं महसूस करता हूँ पूरब से पश्चिम तक, उत्तर से दक्षिण तक, हर जगह प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में जिस तरीके से सरकार चली है, उसके कारण भारत की जनता उनके नेतृत्व पर विश्वास करते हुए एक सुरक्षित भारत, एक सक्षम भारत, एक विकसित भारत, इसको लेकर के भारतीय जनता पार्टी को और मोदी जी को वोट देने के लिए आतुर है और उनके आतुरता हमें स्पष्ट दिख रही है और इसलिए साफ भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में हवा दिख रही है।
लेकिन कुछ देर के बाद में exit poll आ जाएँगे और exit poll को लेकर exit poll को लेकर जो है विपक्ष का सीधे तौर पर कहना है कि हम इसका बाइकआउट करते हैं, किसी भी चैनल में कांग्रेस पार्टी का कोई भी पैनलिस्ट नहीं जाएगा।
देखिए ना, ये तो अपने आप बताता है कि चुनाव के नतीजे आने से पहले ही हार स्वीकार कर ली है और उनको ये दिख गया है कि उनके हाथ से बाजी निकल चुकी है। वैसे तो कभी थी ही नहीं बाजी, लेकिन वो वो उन्होंने अपने हार को स्वीकार कर लिया है। और इतने दिन तक वो चुनाव में झूठ को प्रचारित करते रहे, झूठ के के सहारे चले रहे। अब उनको मालूम है सच्चाई आने वाली है और सच्चाई से बचने का तरीका क्या है? वो exit poll को बॉयकॉट करो, क्योंकि वो सच्चाई को फेस नहीं कर सकेंगे। हमने तो सारे exit poll हमारे पक्ष में आते रहे, ऐसा तो नहीं है, लेकिन हमने कभी भी बॉयकॉट नहीं किया। जो होता है वो हम बताते हैं और जो हमारा पक्ष होता है वो बताते हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि यह आपकी क्रेडिबिलिटी, ये मीडिया की क्रेडिबिलिटी को चैलेंज कर रहा है, जहाँ हजारों पत्रकार नीचे जमीन पर जाकर वास्तविकता से रूबरू होते हैं और उनके आधार पर आप कुल मिलाकर के exit poll को तैयार करते हैं। और आपकी क्रेडिबिलिटी को, यानी उनको कोई भी पसंद नहीं है जो उनकी वाहवाही ना करे, जो उनकी हाँ में हाँ ना मिलाए। सच्चाई से दूर वो खुद नेता भी रहते हैं और वो चाहते हैं कि दुनिया भी सच्चाई से दूर रहे, ये हो नहीं सकता।
लेकिन कांग्रेस पार्टी की तरफ से बड़ी बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, बड़े बड़े दावे किए गए कि 270 के आसपास तो हमारी सीटें आ ही रही हैं, चाहे कुछ भी हो जाए। और इस बार जो 400 का नारा दिया गया है बीजेपी की तरफ से, वो सिर्फ झूठ बोल रहे हैं, अपने आप को दिलासा दे रहे हैं।
ऐसा है, गम भुलाने के लिए गालिब ख्याल अच्छा है। आप अच्छा सोचते हो, अच्छी बात है। आपका सारा चुनाव तो इसी में चला गया कि 400 पार नहीं होगा, 400 पार नहीं होगा। आपने कभी अपने बारे में तो सोचा भी नहीं कि आप आपको क्या होगा। अब आप एक आंकड़ा लेकर के आए हो, अच्छी बात है, ख्याल अच्छा है। चार तारीख को साफ हो जाएगा, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा, क्या रहने वाला है। इसी तरीके से हम थर्टी प्लस जा रहे हैं वेस्ट बंगाल में, और यही तो बौखलाहट है ममता को, यही तो दिक्कत है टीएमसी के लोगों को, यही तो पीड़ा है और यही तो तकलीफ है जिसको वो बयान कर रही है।
और यदि हम दक्षिण भारत की बात करें तो दक्षिण भारत में बीजेपी का कितना टारगेट रहने वाला है इस बार?
दक्षिण भारत दक्षिण भारत में भी हम तमिलनाडु में सीटें जीतेंगे, हम केरल में भी सीट जीतेंगे, हमारा वोट शेयर बढ़ेगा, कर्नाटक में हम मेंटेन करेंगे, तेलंगाना में हम डबल से ज्यादा जाएंगे, हम तेल आंध्र प्रदेश में हम अच्छी जीत लेकर के हासिल करेंगे।
एक बड़ी बैठक होने वाली है विपक्ष की सातवें चरण के मतदान के अंतिम में, और सुनने में आ रहा है कि वो उसमें तय करेंगे कि अब उनका पीएम कैंडिडेट कौन होगा। तो विपक्ष की इंडी गठबंधन की बड़ी बैठक को लेकर क्या कहें?
ये किसी को भी अधिकार है, प्रजातंत्र है, आप मिलिए, बहुत अच्छी बात है, मिलकर के आप आपने जो तय करना है आप तय कीजिए। लेकिन सच्चाई ये है कि आपकी खबर के साथ साथ नीचे पट्टी चलती है कि ये नहीं आएंगे, ये नहीं उपस्थित रहेंगे, ये नहीं उपस्थित रहेंगे। तो ये जो अनसाइंटिफिक गठबंधन है ये ज्यादा दिन चलने वाला नहीं होता है। तो ऐसी इसकी इसकी स्थिति होती है।
आज एक जून है, कल दो जून है, और दो जून को एक बार फिर से केजरीवाल जेल जाने वाले हैं, जैसा कि कोर्ट की तरफ से निर्णय है।
जी। जी।
जिस तरीके से आम आदमी पार्टी ने चुनाव लड़ा, जिस तरीके से उन्होंने दिल्ली में आरोप लगाए, भारतीय जनता पार्टी पर तमाम सारी बातें कही हैं, अरविंद केजरीवाल की राजनीति पर क्या कहना है?
देखिए, अरविंद केजरीवाल का व्यक्तित्व झूठ की बुनियाद पर खड़ा है। उनकी क्रेडिबिलिटी माइनस में है। कौन उनको सीरियसली लेता है? कौन सी बात की उनको सीरियसली लिया जाए? वह मैं चुनाव नहीं लड़ूंगा, चुनाव लड़ा, मैं पार्टी नहीं बनाऊंगा, पार्टी बनाई, मैं कांग्रेस का साथ नहीं लूंगा, साथ लेकर के घूम रहे हैं, मैं भ्रष्टाचार नहीं करूंगा, भ्रष्टाचार के आरोप में जेल में गए हुए हैं, उनके उनके ऊपर चार्जशीट लगी हुई है, मैं महिलाओं का सम्मान करूंगा, घर में पिटवा दिया राज्यसभा की सदस्या को और महिला को। ये क्या है? इसलिए आपका, आप बेनकाब हो चुके हैं, आपका पर्दाफाश हो चुका है। आप बिल्कुल जिसको कहा जाए झूठ की बुनियाद पर खड़ी पार्टी और झूठ की बुनियाद पर खड़ा नेता है, इसलिए उनकी क्रेडिबिलिटी है ही नहीं कुछ। वो जो बोलेंगे उसका कोई अर्थ है क्या? है खड़गे जी और कांग्रेस पार्टी ये क्या जाने भारत की संस्कृति, ये क्या जाने भारत की रीति नीति, ये क्या जाने भारत का अध्यात्मवाद, ये क्या जाने इन सारी चीजों को, ये क्या जाने सनातन। ये सनातन को लोग इनके इनके साथी डेंगू बोले, मलेरिया बोले, एचआईवी बोले और तुम चुप रहो। तुमको क्या मालूम भारत की संस्कृति और विरासत की। और आपको धार्मिक दृष्टि से अध्यात्म पुनर्जागरण क्या होता है, आध्यात्मिक सशक्तिकरण क्या होता है, ये सब चीजें आपको कहाँ मालूम है, ये कहाँ आप जानते हैं। और मोदी जी के लिए ये नई बात तो नहीं है। अगर वो काशी गए हैं तो काशी विश्वनाथ गए हैं, अगर वो साउथ में गए हैं तो वहां के कौन से मंदिर हैं जहां पर उन्होंने पूजा पाठ नहीं की। अगर वो तिरुपति गए तो तिरुपति बालाजी के बगैर कब वो लौट करके आए हैं दर्शन किए हुए। अगर वो उज्जैन गए हैं तो महाकाल के दर्शन करके आए हैं, अगर वो उत्तराखंड गए हैं तो केदारनाथ के दर्शन करके आए हैं। और उनका जीवन इस तरीके से अध्यात्म के साथ जुड़ा हुआ है और उनकी राजनीति भी समर्पण की है। तो ऐसे शख्सियत इतने लंबे चुनाव के बाद अपने धार्मिक सशक्तिकरण करना, अपने धार्मिक रिवाइटलाइज करना, ये वही जानते हैं जो कभी ध्यान, मेडिटेशन, योग, अध्यात्मवाद इनकी दुनिया में रहे हों। ये खड़गे जी क्या जाने।
अच्छा, पंजाब में पहली बार ऐसा हो रहा है कि भारतीय जनता पार्टी खुद चुनाव लड़ रही है, सहयोगी दल नहीं है। और हिमाचल में क्या कुछ रहने वाला है, इस पर थोड़ा सा प्रकाश डालिए, क्योंकि पंजाब का इस बार समीकरण।
देखिए, हिमाचल में भारतीय जनता पार्टी चारों की चारों सीटें जीत रही है और छहों की छह उपचुनाव जीत रही है। जहां तक बात है पंजाब का, पंजाब में हमारा वोट शेयर बढ़ रहा है, पंजाब में हमारा सीट शेयर बढ़ रहा है, लेकिन हम पहली बार अकेले लड़े हैं, इसलिए हम ये तो नहीं कह रहे कि हम मेजोरिटी ले रहे हैं, लेकिन हाँ, हमारा वोट शेयर भी बढ़ेगा, हमारी सीट शेयर भी बढ़ेगी।
exit poll आने वाला है, कितनी उम्मीद है, 400 पार का आंकड़ा पार कर पाएंगे?
अच्छी त, अच्छी तरीके से हम पार करेंगे, 370 क्रॉस करेंगे और एनडीए 400 क्रॉस करेगी।
बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ बातचीत करने के लिए। भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा जी थे और जिस तरीके से उन्होंने कॉन्फिडेंस बताया, जिस तरीके से बताया कि किस तरीके से भारतीय जनता पार्टी ने पूरे देश भर में प्रचार किया है और 400 का जो आंकड़ा है वो निश्चित तौर पर पार करेंगे, इतना कॉन्फिडेंस है। और अब देखने वाली बात यह है कि 4 तारीख को पता चलेगा कि भारतीय जनता पार्टी 400 आ रही है और या विपक्ष कितने आ रही है। वीडियो अश्विनी के साथ हिमांशु तिवारी, Times now Navbharat, Bilaspur, Himachal Pradesh.